हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सबी लोग उमीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे दोस्तो यह है मधुकामनी का प्लांट और आज मैं इन्हें गमले में लगाऊंगी और यह पौधा मेरे पास नहीं था दोस्तो इसलिए मैं इसी नर्सरीज मंगवाई और यह हमें मिले 150 रुपए में इनकी कटिंग भी बहुत ही आराम से लग जाते लेकिन कटिंग मुझी मिली नहीं कि मैं लगाऊं तो मैंने सोचा कि चली इस नर्सरीज से मंगवा लेते हैं एक काफी बड़ा पौधा है दो वराइटे इनकी होते छोटी बड़ी तो बड़ी वराइटी मेरे पास है और इनमें चूटी चूटी कलिया भी आ रही है तो इनहीं लगाना बहुत ही आसान है और देखी काफी घने है तो फरवरी की महिनी में अगर प्लांट लगा है तो केर करना जरूरी है इनका रिपोर्टिंग का प्रोणिंग का खात पानी देने का खिलाल मेरे यहां पहली बार लग रहे हैं और आगे अच्छी तरह से लग जाएंगे फिर केर होती रहें तो दोस्तों इनहीं लगाना बहुत ही आसान है यह बड़ा पौधा है तो इनके लिए जो बड़ा गमला जरूरी है और लगाना भी ज्यादा मुश्किल नहीं बहुत ही आसान है लगा अच्छी तरह से लग जाएं फिर के बाद फोल आए यह देखिए बहुत ही बड़ा गमला है और मैं आपको बताओं कि इससे भी बड़ा गमला हमें यूज कर सकते हैं और मिटी के अगर बात करें तो अपने गमले की मिटी है सेंड मिला हुआ है और मैंने मिटी थोड़ी से बाद जो लगा दूँगे तो मिटी ज्यादा से ज्यादा फोरो सोनी चाहिए जैसे मैंने बताया कि एक हिस्ता सेंड एक हिस्ता मिटी दोनों मिला हुआ है और एक हिस्ता मैंने कंपोस्ट भी मिला लिया है तो कंपोस्ट की अगर बात हम करें तो वर्मी कंपोस्ट मिला सकत है इस तरह से देखिए बिल्कुल आराम से हम निकालेंगे तो दोस्तों जो पौधा है बहुत ही कम केर मांगता है एक बार लगा के छोड़ देजी धूप में और बिल्कुल आराम से चलते रहेंगे इस तरह से इनकी मिट्टी सूख गई है क्योंकि मुझे लगाना था तो शुरू में एक दो दिन पानी दिये फिर उसके बाद छोड़ दिये थे देखिए ऐसे नमी बनी हुई है लेकिन बहुत ही सक्त मिट्टी है तो दोस्तों मिट्टी को हम निकालेंगे देखिए इदम बि तब जाके हमारे कामनी का पौधा अच्छी तरह से ग्रोध कर सकेगा अगर ऐसे ही लगा देते हैं तो पड़े रहेंगे मिट्टी में बिल्कुल पत्थर की तरह है तो मैं पहली बार लगा रहे हूं यह पर्मानेंट प्लांट है दोस्तों अगर आप लगाना चाहते हैं त इसे जब फ्लावरिंग होगी तो मैं आप लोगों के साथ जरूर्ट सेयर करूंगे देखिया मैंने बहुत ही आराम से इनकी रूट्स को इस तरह से हलका कर दिया देखिए मिट्टी को हटा दिया भोत ही सकत है देखिए जल्दी नहीं निकल रहे हैं इस तरह से हटा देते ह देखिए तो दोस्तों अगर आप भी इस पौधे को लगाना चाहते हैं तो नरसरी से या फिर कटिंग कहीं भी पौधा देखिए तो कटिंग लगा सकते हैं कटिंग बिल्कुल आराम से लग चाहेगी इनके छोटे-छोटे बेभी प्लांस में निकलते हैं से इस तरह से थो है किनारे किनारे में मित्ती भरूघे और हुल इसमें बना हुआ है दोस्तों कोई भी गमला हो होना जरूरी अगर पानी जमा होगा ना तो मित्ती शड़ेगी प्लांठ हमारा अच्छा-स्था खराब हो जाएगा इसलिए ड्रेइनिक सिस्टम अच्छा होना चाहिए देखि तो दोस्तों हर 15-20 दिन में इनकी मिती खलके से घुड़ाई कर देंगे फिर उसके बाद जो भी और्गेनिक खाद है मुखाद देंगे पानी पानी जो है गर्मी शुरू हो गई है तो बराबर सामकिताइं पानी देना चरूरी है ताकि इनमी नमी बनी रहे देखे हमने लगा दिया और अब जो है मैं पानी दूंगी तो दोस्तों मधुकामनी का प्लांट लगाना बहुत ही आसान है अगर आपको यह प्लांट पसंद है तो जरूर जरूर लगाईए कितने अराम से लगा भी दिए और पानी भी दे रहे हैं अब जो है मैं इन्हें दो-चार दिन खेंगे ताके इन्हें अच्छी खासी धोप मिल सके तो दोस्तों हमारी वीडियों आपको कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत फूलिएगा फिर मिलते हैं धन्यवाद